Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे commerce के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। आज के क्वेश्चंस थोड़े अंडरस्टैंडिंग लेवल के हैं, यानी कि आज का क्वेश्चंस कुछ इस तरह के हैं जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें नई सीखने को मिलेंगी। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक भी ज़रूर कीजिएगा जिससे कि फ्यूचर का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Which of the following is not the element of promotion mix? तो आपको पता है फ्रेंड्स, प्रमोशन मिक्स हम किस किस के थ्रू करते हैं। एडवर्टाइजिंग, पर्सनल सेलिंग, पब्लिसिटी, ये सारी हमारी क्या है, प्रमोशनल मिक्स के अंदर आते हैं, जबकि इसमें जो प्लेस है वो नहीं आता। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, प्लेस। नेक्स्ट है which of the following is the correct order. तो आपने पढ़ा होगा करेक्ट ऑर्डर क्या होता है, product, price, promotion and place, ये इसका करेक्ट ऑर्डर है। ठीक है, तो ऑप्शन देखिए यहाँ पे सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following, which of the demographic variables is not used by marketers for demographic segmentation। अब डेमोग्राफिक सेगमेंटेशन के अंदर कौन से डेमोग्राफिक वेरिएबल्स है जो कि मार्केटर्स के द्वारा यूज नहीं किया जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दे रखा है जेंडर, एज, ऑक्यूपेशन और पॉवर्टी। तो पॉवर्टी एक ऐसा, अ, यहाँ पे डेमोग्राफिक वेरिएबल है जो कि डेमोग्राफिक सेगमेंट के अंदर यूज नहीं किया जाता है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। जबकि अगर हम डेमोग्राफिक सेगमेंटेशन की बात करें तो हम ये देखते हैं कि हम जहाँ भी अपना प्रोडक्ट को, अ, सेल आउट कर रहे हैं वहाँ हम, वहाँ का जेंडर हम देखेंगे कि वहाँ पर जो परचेस करने वाले पब्लिक है वो किस तरह की है, उनकी एज क्या है, हमने किस, हम, जो प्रोडक्ट हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं मार्केट में वो किस एज ग्रुप के लोगों के लिए है, वहाँ का ऑक्यूपेशन क्या है, क्योंकि इन सब चीज़ों पे हमारा डिपेंड करता है प्रोडक्ट, क्योंकि प्रोडक्ट भी इसी चीज़ के अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो पॉवर्टी वहाँ पे कोई, अम, एक कोई वेरिएबल नहीं होता, जबकि अदर वेरिएबल्स चेक किए जाते हैं। नेक्स्ट आते हैं, आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। At which stage of the new product development the launching of new product will take place? अब ऐसी न्यू प्रोडक्ट की कौन सी स्टेज है जिसके अंदर न्यू प्रोडक्ट को लॉन्च किया जाता है? Business analysis, test marketing, commercialisation या फिर मार्केटिंग स्ट्रेटजी डेवलपमेंट। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, जो कि है कॉमर्शलाइजेशन। यहाँ पे हम न्यू प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं, अम, मार्केट में अपने प्रोडक्ट को सेल करने के लिए, तो उसको ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a company uses its company name for its entire range of product offered then it is called. अगर कोई कंपनी अपना कंपनी का नेम यूज कर रही है प्रोडक्ट को ऑफर करने के लिए, एंटायर रेंज जो भी, अ, प्रोडक्ट की रेंज है उसको ऑफर करने के लिए, तो उसको क्या बोलते हैं? Private branding, corporate branding, product life branding या फिर स्पेसिफिक प्रोडक्ट ब्रांडिंग। तो उसको बोलते हैं कॉर्पोरेट ब्रांडिंग, क्योंकि आप इससे समझ सकते हैं कि वहाँ पर वो कंपनी का नाम यूज कर रही है, इसलिए कॉर्पोरेट आ गया वहाँ पर। कॉर्पोरेट ब्रांडिंग के नाम से वो अपने प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, one level channel of distribution consist of. अब आपने पढ़े होंगे one level, second level, three level, तो उसमें वन लेवल, अ, डिस्ट्रीब्यूशन चैनल वो होता है जिसमें सिर्फ बात की जाती है प्रोड्यूसर से कंज्यूमर की, तो ऑप्शन ए राइट है। और प्रोड्यूसर, डीलर, कंज्यूमर ये हमारा सेकंड लेवल होता है। अ, फिर हम बात करें थर्ड लेवल होता है और ये होता है हमारा मल्टी, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग आ जाते हैं, इसमें एजेंट भी हम इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, the primary role of a production manager is. अब प्रोडक्शन मैनेजर का प्राइमरी रोल क्या होता है ये हमें बताना है। तो देखिए, to meet the production target and delivery schedule, to produce good services of right quality, to produce good services by right quantity at the predetermined time या ऑल ऑफ द अबव। तो इसमें अगर हम प्रोडक्शन मैनेजर की बात करें तो ये सारे ही बात यहाँ पे उसकी रोल में फिट बैठती हैं, क्योंकि ये सारे ही काम एक प्रोडक्शन मैनेजर के होते हैं, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, fixed position layout is used when. अब जो फिक्स्ड पोजीशन लेआउट जो है वो कहाँ यूज की जा-, जाती है? The production, the operation requires heavy tools and equipments, या फिर the operation requires only hand tools and simple equipments, या फिर third the quantity, the continuity of production process is to be maintained. तो देखिए यहाँ पे जो फिक्स्ड पोजीशन लेआउट है वो हम यूज करते हैं जब हमारा ऑपरेशन को हैवी टूल्स एंड इक्विपमेंट्स की जरूरत होती है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, which is the element of modern marketing. Modern marketing का कौन सा एलिमेंट है? Emphasize mutually benefits, customer oriented, operational या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पे option all of the above right answer होगा, क्योंकि ये सारे ही पॉइंट्स, अ, मॉडर्न मार्केटिंग के एलिमेंट में कंसिडर किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, ऑनलाइन मार्केटिंग इंक्लूड्स। अब ऑनलाइन मार्केटिंग में क्या-क्या चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है? तो देखिए इसके अंदर इंक्लूड किया जाता है speciality on online marketing, non intrusive of online marketing, soft selling, all of the above. तो ये सारी ही चीज़ें ऑनलाइन मार्केटिंग के अंदर इन, अ, इंक्लूड की जाती हैं, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट आते हैं द मार्केटिंग कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व्स। मार्केटिंग कॉन्सेप्ट के अंदर क्या-क्या चीजों को इन्वॉल्व किया जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ऑर्गेनाइजेशन इंटीग्रेशन देखते हैं, कंपटीशन ओरिएंटेशन देखते हैं और कस्टमर ओरिएंटेशन। तो ये सारी ही चीजों को ऑनलाइन मार्केटिंग के अंदर देखा जाता है, इसलिए option D again right answer होगा। नेक्स्ट है, अब ब्रांड कैन बी, एक ब्रांड क्या हो सकता है? Product mix, product feature, product name या प्रोडक्ट यूटिलिटी। तो फ्रेंड्स, प्रोडक्ट मिक्स के नाम से कोई ब्रांड नहीं होता, ना ही उसके फीचर्स के अकॉर्डिंग कोई ब्रांड होता है। ब्रांड होता है नाम से, लोगो से, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। उसकी यूटिलिटी से भी कोई ब्रांड कंसिडर नहीं किया जाता। नेक्स्ट आते हैं प्रोडक्ट लाइन कवर्स। अब प्रोडक्ट लाइन के अंदर क्या-क्या कवर किया जाता है? Departmental store, one price retailer, general retailer या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका राइट आंसर होगा प्रोडक्ट लाइन के अंदर हम इन सारी चीजों को इंक्लूड करते हैं, तो ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है अब ब्रांड इंक्लूड्स। एक ब्रांड में क्या-क्या चीजें इंक्लूड किया जाती है। देखिए अब यहाँ पर आपने ऊपर पढ़ा था, मैंने आपको बताया भी था, लोगो इंक्लूड किया जाता है, तो अब यहाँ पे, अ, ये क्वेश्चन ऑन क्लियर हो जाएगा। ब्रांड के अंदर combination of name and symbol yes हो सकता है, design, logo and mark, all of the above. तो ये सारी ही चीजें इंक्लूड की जाती हैं ब्रांड के अंदर, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। एक ब्रांड, अ, नाम और सिंबल दोनों को मिला के कॉम्बिनेशन से हो सकता है, डिजाइन से हो सकता है, लोगो, अ, से हो सकता है। जैसे कि आपने पता है कि, अ, एस बी आई का एक अलग लोगो है, एस बी आई बैंक का, आपको पता है एप्पल फोन का एक अलग लोगो है, एक, इसलिए उसको बोला जाता है ब्रांड। उसका, अ, आपने देखा होगा, मतलब हर प्रोडक्ट का एक अपना लोगो होता है, कुछ फीच-, अ, फीचर्स नहीं हम ये बोल सकते हैं, उनका कुछ नाम होता है, जैसे कि पैंटीन नाम है, पैंटीन शैम्पू, ठीक है। तो इस तरह से कुछ प्रोडक्ट के नाम होते हैं, कुछ लोगो होते हैं, जिससे वो प्रोडक्ट ब्रांड कहे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the advantage of marketing information system. अब मार्केटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम, अ, का क्या क्या एडवांटेज होते हैं? तो देखिए data warehousing, marketing intelligence, data mining, all of the above, ये सारे ही मार्केटिंग इंफॉर्मेशन के पार्ट हैं, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is a new way of performing the task of marketing made feasible by the event of advent of new technology namely the internet. अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि ऐसा कौन सा, आ, र-, स-, रास्ता है, नया तरीका है मार्केटिंग को परफॉर्म करने का, फिजिबल, अ, में मतलब फिजिबल हो और वहाँ पे हम न्यू जो टेक्नोलॉजी है उसके नाम से या इंटरनेट जो भी है उसको हम, अ, एडवर्टाइज कर पाएँ। Rural marketing, online marketing, green marketing या फिर ई मार्केटिंग। तो देखिए, एक नया जिसमें हम इंटरनेट, जिसको हम इंटरनेट के थ्रू फिजिबल कर सकें, अपनी सारी चीज़ों को एडवर्टाइज कर सकें मार्केटिंग के थ्रू, एक नया तरीके की बात करें तो वो है हमारा ऑनलाइन मार्केटिंग, जो कि बहुत ही सही है। यहाँ पे हम मास लोगों को कवर कर सकते हैं, अपने प्रोडक्ट को दूर तक दूर तक हम बता सकते हैं प्रोडक्ट के बारे में, तो ये सबसे अच्छा वे है, इसलिए ऑप्शन भी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, मॉडर्न मार्केटिंग कंसिस्ट ऑफ। अब मॉडर्न मार्केटिंग के अंदर क्या-क्या चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है, तो देखिए फ्रेंड्स, मॉडर्न मार्केटिंग की बात करें तो इसके अंदर मार्केटिंग और मार्केट रिसर्च दोनों चीज़ों इंक्लूड होती हैं, सीआरएम इंक्लूड होता है, सप्लाई चेन मैनेजमेंट इंक्लूड होता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि मार्केटिंग के अंदर हम रिसर्च, मार्केटिंग, सीआरएम जिसको बोलते हैं कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, इसकी बात करते हैं, सप्लाई चेन की बात करते हैं, सारी चीज़ों को इसमें इंक्लूड किया जाता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, मार्केटिंग पोटेंशियल इज। अब, अब मार्केटिंग पोटेंशियल क्या होता है? Sales potential, industrial potential, company demand potential या फिर नन ऑफ द अबव। तो मार्केटिंग पोटेंशियल की बात करें यहाँ पर तो फ्रेंड्स, तो मार्केटिंग पोटेंशियल के अंदर यहाँ पर इंडस्ट्री पोटेंशियल से होता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन भी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which, which is are element of promotion mix. Promotion mix का इसमें से कौन-कौन सा एलिमेंट है? Public relation, exhibitions and trade fairs, personal selling या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए इसके अंदर all of the above include होगा, क्योंकि देखिए प्रमोशन में हम पब्लिक रिलेशंस की बात करते हैं, एग्जीबिशन ट्रेड फेयर भी हमारे प्रमोशन का पार्ट है और पर्सनल सेलिंग भी हमारे प्रमोशन का पार्ट है, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब एक फैक्चुअल क्वेश्चन है जो कि एग्जिट है, हम इसमें कुछ चेंजेस नहीं कर सकते, कुछ लॉजिक नहीं लगा सकते, ठीक है। Who among the following has been given two basic qualities of good salesman which are empathy and persuasion. अब वो कौन सा पर्सन है जिसने दो क्वालिटीज बताई गुड सेल्समैन की? Levitt, Philip Kotler, Cundiff and Govani. तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वो थे फिलिप कॉटलर, जिन्होंने बताया था कि एक सेल्समैन में दो बेसिक क्वालिटीज होनी चाहिए, एक एम्पैथी, दूसरा परसुएशन, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
Friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे commerce के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। आज के क्वेश्चंस थोड़े अंडरस्टैंडिंग लेवल के हैं, यानी कि आज का क्वेश्चंस कुछ इस तरह के हैं जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें नई सीखने को मिलेंगी। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक भी ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि फ्यूचर का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Who quote the statement marketing is a human activity directed at satisfying needs and wants through exchange process? तो ये किसने कोट किया था? इसका राइट आंसर है ए फिलिप कॉटलर। ये फिलिप कॉटलर ने कहा था कि मार्केटिंग जो है वो एक ह्यूमन एक्टिविटी है जो कि सेटिस्फाई करती है लोगों की नीड्स को, उनकी वांट्स को एक्सचेंज प्रोसेस के थ्रू। तो ये एज इट इज है, इसमें कुछ समझाने वाली चीज़ नहीं है। तो फ्रेंड्स आप इसको याद कर लीजिए क्योंकि इस तरह की कोटेशन, अ, कोट्स जो होती हैं वो बहुत पूछी जाती हैं। Online transactions are specially important dash for commerce. अब ऑनलाइन मार्केटिंग किसके लिए इंपॉर्टेंट होता है? सी टू सी यानी customer to customer, customer to, uh, business, business to business या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पे C, business to business, option C. Next है इलेक्ट्रॉनिक commerce क्या है? तो यहाँ पर अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक commerce की तो आप जानते हैं इसके अंदर, अ, कॉमर्शियल सर्विसेज को इंटरनेट पे, अ, एडवर्टाइज किया जाता है। ऑप्शन 1 करेक्ट है। Includes electronic trading of goods and services, second भी हमारा करेक्ट है। Includes electronic funds transfer and data exchange, ये भी हमारा करेक्ट है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is false. Salesmanship is a part of personal selling. तो यहाँ पे हमारा, अ, अगर हम बात करें तो ये भी हमारा करेक्ट है। Personal selling is a part of promotional mix, ये भी करेक्ट है। Promotional mix is a part of marketing mix, ये भी हमारा करेक्ट है। और जबकि यहाँ पे फॉल्स पूछा गया है तो नन ऑफ द अबव, इसमें राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, marketing philosophy can be best explain as. और जो मार्केटिंग फिलोसफी है वो एक्सप्लेन की जाती है किसके द्वारा? Creating the market and selling products, facilitating satisfying exchange relationship with customer, यानी कि जो कस्टमर की जो, उम, अ, कस्टमर का जो एक्सचेंज रिलेशनशिप है उसको सेटिस्फाई करने के लिए, डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए प्रोडक्ट को राइट प्लेस पर मार्केट में, या फिर, अ, डिमांड को, अ, क्रिएट करने के लिए, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के लिए। तो यहाँ पर मार्केटिंग फिलोसफी की बात की जा रही है। तो देखिए यहाँ पर मार्केटिंग फिलोसफी का मतलब होता है जो भी कस्टमर है उनके साथ उनको सेटिस्फाई करना, उनको सेटिस्फाई, अम, प्रोवाइड करना किसके साथ में, एक्सचेंज करके प्रोडक्ट को। तो ऑप्शन यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है all of the following are marketing, uh, management task except. अब जो, uh, इनमें से कौन-कौन से मार्केटिंग के टास्क हैं? Marketing planning, project development and analysis, coordination, uh, coordinating promotion mix या फिर प्राइसिंग द प्रोडक्ट। तो मार्केटिंग मैनेजमेंट की यहाँ पर बात की जा रही है। तो मार्केटिंग मैनेजमेंट के अंदर देखिए मार्केटिंग प्लानिंग की जाती है, अ, प्रमोशन मिक्स के बारे में बात की जाती है और प्राइसिंग द प्रोडक्ट के बारे में बात की जाती है, जबकि प्रोजेक्ट डेवलपमेंट एंड एनालिसिस इसका पार्ट नहीं होता है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है which is the task of advertising. Advertising का कौन सा पार्ट है? Providing information about the product, image building, behaviour enforcement या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए यहाँ पर जो एडवर्टाइजिंग का टास्क है वो प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना होता है, एक, अ, जो प्रोडक्ट होता है उसकी इमेज बिल्ड करना होता है, कंपनी की इमेज बिल्ड करना होता है और बिहेवियर इन्फोर्समेंट भी इसका काम होता है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है a change in the minimum drinking age in the UK, uh, presents a change in which of the following for Kingfisher beverages. अब इसमें मिनिमम चेंज किया गया है, यूके ने प्रेजेंट किया है अपने बिवरेज को जो कि किंगफिशर बिवरेज के नाम से यहाँ पे दे रखा है, तो वो क्या कहलाएगा? Marketing mix, marketing environment, marketing task या फिर प्रोडक्ट स्ट्रेटजी। तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे मार्केटिंग एनवायरनमेंट। मार्केटिंग एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग उसमें थोड़े से चेंज किए गए हैं क्योंकि हर एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग हमें अपने प्रोडक्ट को चेंज करना होगा, तभी हमारा प्रोडक्ट सक्सीड हो सकता है। इसलिए मार्केटिंग एनवायरनमेंट को देखते हुए प्रोडक्ट में थोड़े से चेंजेस किए गए हैं किंगफिशर के बिवरेज में। ठीक है, नेक्स्ट है the fifth P of marketing has its closeness base. अब फिफ्थ पी जो है वो क्या है? आपको पता है जो हमारे पी, फाइव पीज हैं वो कौन-कौन से हैं? प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस, प्रमोशन, ये हैं फोर पीस। तो यहाँ पर देखिए प्रोडक्ट प्राइस है, प्राइस प्लेस है, प्रोडक्ट और प्लेस है और प्रोडक्ट और प्रमोशन है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जो कि है product and promotion. Next question है A M A stands for. अब ए एम ए का हमें फुल फॉर्म बताना है, तो इसका फुल फॉर्म है अमेरिकन मार्केटिंग एसोसिएशन। ऑप्शन यहाँ पे हमारा बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है which concept of marketing is a product oriented. Product oriented marketing की यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो, अ, प्रोडक्ट ओरिएंटेड मार्केटिंग हमारा ये ओल्ड कॉन्सेप्ट ऑफ मार्केटिंग है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूएसपी। अब यूएसपी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो यूएसपी की फुल फॉर्म की बात करें तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जो कि हमारा unique selling proposition, option B right है। नेक्स्ट है of the following media which one is used least frequently by business to business marketing marketers. अब यहाँ पे मीडिया की, अ, बात की जाए तो यहाँ पे least frequently use business to business में कौन से मार्केटर्स हैं? Direct mail, television, trade publications या फिर पर्सनल सेलिंग। तो यहाँ पे बिजनेस टू बिजनेस की बात की जा रही है, इसको आप याद रखना। तो टेलीविजन बिजनेस टू बिजनेस के लिए लीस्ट फ्रिक्वेंटली यूज्ड है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following factors are used to understand consumer behaviour. अब इसमें से कौन सा है फैक्टर जो कि कंज्यूमर बिहेवियर को, अ, यूज किया जाता है कंज्यूमर बिहेवियर के अंदर उनको अंडरस्टैंड करने के लिए? Motivation, attitude and beliefs, learning या ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पर देखिए, अ, हमें जो एग्जाम्पल्स दे रखे हैं उसमें ये सारी ही चीजें हमारे यूज की जाती हैं किसी भी कंज्यूमर को उसका बिहेवियर अंडरस्टैंड करने में, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a paid form of non-personal communication about a product that is transmitted to a target audience through a mass medium is। अब एक पेड प्रमोशन किया जा रहा है नॉन पर्सनल कम्युनिकेशन के अंदर प्रोडक्ट को लेकर, जिसमें अ, एक टारगेट ऑडियंस है, जिसमें मास मीडियम हम वहाँ पे यूज कर रहे हैं, तो वो कौन सी चीज कहलाती है? पब्लिसिटी, सेल्स प्रमोशन, एडवर्टाइजिंग या फिर पर्सनल सेलिंग। तो यहाँ पे देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा यहाँ पे ऑप्शन सी, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स एडवर्टाइजिंग जब की जाती है तो वो मास मीडियम है, ये बहुत सारे, अ, जो कस्टमर्स हैं हमारे उनको ये टारगेट करेगा, चाहे हम वो, अ, टीवी के थ्रू ले लें, चाहे हम कोई भी, अम, अ, मीडियम फॉलो कर लें। अगर हम एडवर्टाइजिंग किसी प्रोडक्ट की करा रहे हैं तो वहाँ पे जो मास ऑडियंस है उसको कवर करेगा, और ये पेड फॉर्म होता है, नॉन पर्सनल होता है, ठीक है, इसमें कोई पर्सनल कनेक्शन नहीं होता है कस्टमर के साथ, नॉन पर्सनल कम्युनिकेशन है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following facts is or are true? Business to business, B और बी टू सी है business to consumer, B to G है business to government, C to C है कंज्यूमर टू कंज्यूमर, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा D, all of the above, ये सारे ही करेक्ट है। नेक्स्ट है मार्केटिंग मायोपिया जो कॉन्सेप्ट है वो किसने दिया था? Philip Kotler, Henry Ford, Theodore Levitt या फिर नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, जो कि है थियोडोर लेविट। इन्होंने मार्केटिंग मायोपिया कॉन्सेप्ट दिया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है F A Qs stands for. अब एफ ए क्यूज जो होता है, अ, इसकी फुल फॉर्म बतानी है आपको, तो इसकी फुल फॉर्म है frequently asked questions, option A right है। नेक्स्ट है techniques of sales promotion are. अब सेल्स प्रमोशन की कौन-कौन सी टेक्निक है? Free samples and free offers, merchandising, trade credits या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑप्शन, अ, के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ये सारी ही चीजें सेल्स प्रमोशन में यूज होते हैं। फिर चाहे हम फ्री सैंपल की बात कर लें, मर्चेंडाइजिंग करवा लें या फिर ट्रेड क्रेडिट्स फॉलो करें, इन सारी चीजों में हमारे प्रोडक्ट जो है वो, अ, प्रमोशन हो रहा है उसका। ऑप्शन सी राइट आंसर है और ये हेल्प भी करती है हमारी सेल्स को प्रमोट करने में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है prices are kept very high in which pricing policy. अब किस प्राइसिंग पॉलिसी में हमारे जो प्राइस हैं वो हाई रखे जाते हैं? तो देखिए यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा option A, skimming pricing policy में। इसके अंदर मा-, अ, जो प्राइसेस होते हैं वो बहुत ही हाई रखे जाते हैं। नेक्स्ट है प्रोडक्ट इंक्लूड्स, एक प्रोडक्ट में क्या-क्या इंक्लूड होता है, आइडिया, सर्विस, प्लेस और ऑल ऑफ दीज। तो देखिए यहाँ पे प्रोडक्ट की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। एक प्रोडक्ट में आइडिया भी हो सकता है, अगर कोई अपना आइडिया, अ, दूसरे को सेल आउट करता है तो वो भी देखिए प्रोडक्ट है। अगर कोई सर्विस दे रहा है जैसे कि डॉक्टर हो गया, लॉयर हो गया, ये आपको सर्विस दे रहे हैं, प्रोडक्ट है। प्लेस, किसी ने आपको कोई प्लेस प्रोवाइड कराया, उसके, अ, बिहाफ पर उसने रेंट लिया आपसे, ये प्रोडक्ट है। तो ऑप्शन यहाँ पे डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the schedule and, uh, sequence for visiting the outlets in any market is known as dash plan. अब कोई भी ऐसा सीक्वेंस है जिसके थ्रू आप विजिट कर रहे हैं आउटलेट को किसी मार्केट में जाकर, वो हमारा क्या कहलाता है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, जो कि कहलाता है बीट प्लान। नेक्स्ट है the ultimate level of segmentation leads to, जो अल्टीमेट लेवल है सेगमेंटेशन का वो क्या लीड्स करता है? अ, niche marketing, individual marketing, local marketing या फिर नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे ऑप्शन, अ, बी जो है वो राइट आंसर है, उसको कहते हैं हम इंडिविजुअल मार्केटिंग। ठीक है, नेक्स्ट है which one is not the element of marketing mix, packaging, price, distribution, quality. तो देखिए यहाँ पर अगर हम मार्केटिंग मिक्स की बात करते हैं तो यहाँ पे ऑप्शन, अ, हम देखें तो देखिए यहाँ पे डी जो है वो राइट आंसर होगा। क्वालिटी की बात इसके अंदर नहीं की जाती है, पैकेजिंग की, प्राइस की एंड डिस्ट्रीब्यूशन की बात हम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who introduce the piece, uh, four P's of marketing mix. ये आपको पता होगा, ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है एंड सिंपल भी है। तो, अ, मैकार्थी जो है इन्होंने फोर पीस दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one is not the phase of new product development. अब इसमें से कौन सा फेज नहीं है? Idea screening, concept development, concept testing या फिर क्वालिटी कंट्रोल। तो इसका right answer option D quality control. New phase नहीं है क्योंकि न्यू फेज में हम क्वालिटी कंट्रोल की बात नहीं करते हैं, स्क्रीनिंग की बात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं प्रोडक्ट के, और टेस्टिंग की बात करते हैं कि हमारा प्रोडक्ट कितना चलेगा। नेक्स्ट है price of a shoe is 299, this is an example of what pricing, penetration, psychological concept या स्किपिंग। तो ये ऑप्शन बी यहाँ पे राइट है, ये साइकोलॉजिकल बेस्ड होते हैं क्योंकि देखिए फ्रेंड्स वो ये साइकोलॉजी पे बेस्ड होते हैं। यहाँ पे अगर एक इस प्रोडक्ट का 300 प्राइस होता तो ये लगता हमें बहुत कॉस्टली है, लेकिन वहीं 299 रख दिया तो ये हमें लग रहा है कि बहुत सस्ता है प्रोडक्ट, बहुत कम पैसे का है, जबकि 399 बहुत कॉस्टली लग रहा है। तो देखिए डिफरेंस कितना है, सिर्फ एक रुपए का डिफरेंस है, लेकिन ये हमारी साइकोलॉजी बेस्ड होता है। यहाँ पे कस्टमर को लगेगा सस्ता है और यहाँ लगेगा उसको महँगा है।
तो इसलिए इसलिए आपने देखा होगा मॉल्स में कोई प्रोडक्ट होता है तो फोर्टी नाइन रुपीज रख देते हैं, नाइन नाइन उसका प्राइस रख देते हैं, one two nine, one five nine, one six nine, इस तरह से प्राइस रख देते हैं। तो इससे क्या होता है, कस्टमर को लगता है कि बहुत सही है ये प्रोडक्ट क्योंकि, अ, चीप है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। डिफरेंस सिर्फ एक का है, लेकिन ये हमारी साइकोलॉजी बेस्ड होती है, इसलिए इसको साइकोलॉजिकल प्राइसिंग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, marketing of anti cancers drugs is the example of dash marketing. तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन ए, इसको बोलते हैं नीच मार्केटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the product is a bundle of dash that is consumer buys. अब, अ, जो प्रोडक्ट है वो किसका बंडल होता है कंज्यूमर बाइज के अकॉर्डिंग, फीचर्स का, सेटिस्फैक्शंस का, प्रेफरेंसेस या फिर कन्वीनियंस। तो देखिए यहाँ पे इसका राइट आंसर है बी, सेटिस्फैक्शन। जब, अ, कस्टमर को सेटिस्फैक्शन मिलता है, बंडल ऑफ सेटिस्फैक्शन की बात होती है जिस प्रोडक्ट में, वहाँ कस्टमर उस प्रोडक्ट को बाय करने की सोचता है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is the first P of marketing mix, price, product, promotion या फिर प्लेस। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो राइट आंसर होगा, जो कि है प्लेस।